हेलो स्टुदेंट्स, गुड मॉर्णिंग तो अल आफ यू, चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है, तो अभी हम तेन क्लास्प में किस में थे तो दुई घात समी करंग में थे, और बता क्या रहे थे, बता रहे थे मूलों की प्रकिर्टी, यानि नेचर प्रकिर्टी, यानि मूलों की प्रकिर्टी, यानि मूलों की प्रकिर्टी, यानि मूलों की प्रकिर्टी, यानि मूलों की प्रकिर्टी, इसमें सबसे पहला था कि यदी दी लेजन जिरो हो यानि यदी डिस्क्रिमिनाट यानि विवेचक जिरो से छोटा हो तो मूल बास्तविक नहीं होगा यानि यदी दी लेजन जिरो हो तो मूल वास्तविक नहीं होगा दी क्या है तो दी विवेचक है दी किसके बराबर होता है तो दी बराबर होता है दी अस्क्रिमिनाट प्रगिर्टी क्या है तब क्या किजीरे तो पहले दी निकाल लीजे यानि बियस क्वाइर माइनस 4स सब्से पहले क्या करना आपको तो डी क्या आप करना है दीब यानि क्या दिया दी आपको टीओ-दी काफ़ील्यूर अ उतका बियस्तविक क्या इसी जीरो से छोटा हो अर्थात डी किस में हो माइनस में हो तब मूल जो होगा वह बास्त्विक नहीं हो आएए दूसरा दूसरा है यदि दी बड़ावर जीरो हो तो मूल बास्त्विक एबं समान होगे तथा अलफा बड़ावर बी चा बड़ावर क्या होगा तो माइनस बी बाइ ठूए चैन दीजे यदि दी बरावर जीरो हो यानि हम दी आ स्कॉर माइनस पोडैसी का मान निकाले और हमें क्या मिले तो जीरो मिले तो जैसे ही हमें जैसे हमें बी अस्क्वाय माइनस पोड़ेसी का मान जिरो मेरेगा तो हम समझ जाएंगे कि डिस्क्रिम्नाट जब जिरो है तो मूल बास्तविक होगा एवं दोनों मूल आपस में बड़ाबर होगा उससे में अलफा बड़ाबर बीटा यह अलफा और बीटा दोनों बड़ाबर होता है और दोनों काहिमान कितना होता है तो माइनस भी बाई 2A यह आपका दूसर असरफ है तीसरा तीसरा कर्णिशन है यदी ग्रेटर जीरो कि यहां दिए तिसरा स्कार्थ है आपका यदि दी ग्रेटर जीलो इसका मतलब कि जब हम ब्यस्पार माइनस पोड़ेसी निकालेंगे तो जो मिलेगा हमको वह प्लस में आना चाहिए ग्रेटर जीलो मतलब प्लस में यदि दी ग्रेटर जीलो हो तो मूल बास्तविक एवं और समान होगा यानि यदि आप दी निकालते हैं दी का मतलब क्या होगा तो ब्यस्पार माइनस पोड़ेसी और वह मूल यानि और तब विवेचा कामार यदि जीलो से बड़ा हो यानि प्लस में मिले तब आप का मूल जो होगा बास्तविक भी होगा परन्तु और समान होगा अगर हम दो और तीन को मिट्स कर दें तो क्या होगा देखी चाहिए यदि मूल बास्तविक आपसे कहा जाए कि मूल क्या है बास्तविक है क्यों कहा है ठीक है तो आप क्या किजेंगा तो उसस्तमयाब दोनों को मिंस कर दिखेंगा गर्वराबर और बढ़ा दोनों को दिखाए घुवनों क्या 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 है दी अनिएक बसंक्या इन पर दूग तो यह हम पिछले क्लास में पिछले वीडियो उसके चर्चा किये थे कि वेबेचक क्या है तो अगर गुई घाज समीकरन हो आपके पास क्या हो AXA2 पलस BX पलस C बड़ाबर 0 जहां A0 नहीं हो अगर ऐसा आपको गुई घाज समीकरन हो आपके पास तब आ उसमें फॉर्मूला होता है AX का माइनस B पलस माइनस रूट अंडर B स्कॉाइर माइनस 4AC बाई 2A और B स्कॉाइर माइनस 4AC को हम दुई घाज समीकरन का वेवेचक करते हैं यहनि वेविक्टकर्वी इसका दूसरा नाम है अब यहां पर फ्रकृती के लिए में तीन है पहला यदि जीलो से छोटा है यनि माइनस में हो तो मूल वास्तविक नहीं होगा दूसरा यदि जीलो के बड़ावर हो तो मूल वास्तविक होगा और सभान होगा और दोनों का इमान कितना होगा तो माइनस भीवा ए होगा तीसरा है यदि दी ग्रेटर जीलो हो मतलब यदि दी का अमान आपको पलस में मिले तो मूल वास्तविक होगा और और समान होगा इसी पर हम आप लोगों को सॉल्व करने के लिए बोले थे कहा तक तो भाई छे तक हम लोग आपको शिक्स तक सॉल्व करने के लिए बोले थे और आप लोग किये भी होगे तो अब हम इसी को आगे बढ़ाते हैं तो देखिए आज का सवाल आप लोगों को घर से मंबर्ख है सभी लोग मेहनत कीजिए थोड़ा सा और आप लोगों को सॉल्व करना कितना तक तक 12 और आज हम स्टार्ट करते हैं कहां से तो 7 से चलिए फुरुआफ करते हैं देखिए लिए तो आज का हम सबसे पहला सवाल देखते हैं क्या वो देखिए तो आज का सबसे पहला सवाल है वह है के का मान ग्याद करें के का मान ग्याद करें जिसके लिए द्वीधात समी करन 4x अस्क्वायर माइनस 2 इन्टो के पलस 1 इन्टो एक्स पलस के पलस 4 और बड़ावर जीरो के मूल समान है क्यान दीजेगा सवाल को जोड़ा वेखिए दियांसे के का मान ग्याद करें आपसे के का मान पूछ रहे है कब जब आपसे कहा जा रहा है कि आपके पास एक समी करन है 4X रस्क्वायर माइनस 2 इन्टो के पलस 1 इन्टो X पलस के पलस 4 इक्वल टो 0 के मूल समान है यह आपसे कहा गया है कि इसका मूल क्या है तो समान है वोल यह मूल समान कब होगा जब बिवेचक यानि D किसके बरावर हो 0 के बरावर जान दीजेगा अगर डिस्क्रिमिनांट यानि बिवेचक किसी भी द्विगात समी करन का 0 के बरावर हो इसका मतलब है कि उस द्विगात समी करन का मूल समान होगा और यहां कहा रहा है कि मूल समान है बोला जारा है उनको तो जब मूल समान है इसका मतलब विवेचक उसका क्या है? 0 के बढ़ावर है तो आईए हम आपको इसको सौब करके दिखाते हैं देखें बनाना कैसे ध्यान दिजिएगा सबसे पहले लिख लिख लिए जो एक्वेशन दिया गया है 4x² माइनस 2 इंटू k पलस 1 इंटू x plus k plus 4 is equal to 0 देखें? standard equation यहाद हो रहाँ सब्सक्राइब को standard equation क्या होता? x² plus bx plus c equals to 0 अगर हम इससे compare करें तो बताए x² साथ यहाँ पे क्या है यह है? यहाँ x² 4 है यादि a का value हो गया कितना? तो 4 फिर देखें x के साथ यहाँ पे b है यहाँ x के साथ क्या है? तो देखें लिजें तो b कामान होगा minus 22 k plus 1 फिर c जो है वा constant है यह अच़ड है तो c कामान कितना होगा? तो c कामान होगा k plus 4 जैन दीजेगा हम अपने दिये गए द्विधास समी कर्टों से a, b और c कामान निकाल लिए निकाल लिएम अब सवाल में कहता है कि इसका मूल जो है वा समान है सवाल कर आप से कि मूल इसका क्या है? तो समान है जब मूल समान है इसका मतलब क्या होगा? देखें, यह नहीं दिये न का मूल समान है इसलिए d is equal to 0 अब बताए d का क्या होता है? तो d होता है b squared minus 4ac is equal to 0 अब ज़रा देहां दिजिए कि b आपका है क्या देखे? b है minus 2 into k plus 1 और a क्या है? 4 और c कितना? k plus 4 अब यह लगा रखते हैं इसके जगा पर तो देखें, b जगा क्या है? तो minus 2 k plus 1 हमें साब bracket लिखते हैं लोग तो चुकि फाहले से छोटी bracket थी तो हमें अपने मन से क्या देदिए? मंजली bracket देदिए अब यहां पर क्या होगा? तो b square इसका whole square फिर बढ़ी आगे minus 4 a के जगा 4 और c जगा k plus 4 is equal to 0 बिठा दिये अब आई इसको सौब करते हैं बोल यह जब whole square के जगा तो minus minus क्या हो जाएगा? plus होगा न? तो whole square के जगा तो minus minus क्या हो जाएगा? ठीक है? यहां भी आपका कितना है तो 4 into 4 k plus 4 is equal to 0 अब अगर आप थोड़ा ध्यान दिजे तो आपको क्या दिखेगा? अगर आप थोड़ा सा ध्यान दिजे तो आपको क्या दिखेगा? कि दोनों में 4 common है यहां भी और यहां भी कौनों का 4 common निकाल पुदर दिखेगा? यहां से दिखेगा? कि अगर हम इन टर्म से 4 common ले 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 इसमें 4, इसमें 4 तो 4 आजागा गुनाख रूप में उधर भी जाएगे तो क्या चला जाएगा? भाग की रूप में यानि 4 क्या हो जाएगा? आपका? समाउत हो जाएगा तो क्या बचाएगा आपके पास अब? तो के पलस 1 whole square माइनस 4 इंटू के पलस 4 इक्वास टू जीडू यह बचाएगा कब? जब हम 4 common ले खटा देंगे तब अब आईए आगे देखते हैं तो ध्यान देजिए solve करते हैं इसको तो बोलिए A plus B का whole square क्या आता है? A square plus 2 A B plus B square यहाँ multiply कीजिए plus minus minus plus minus minus is equal to 0 अब आईए इसको solve करते हैं देखिए क्या होगा? और K square plus 2 के plus 1 minus 4 के minus 16 equals to 0 और K square minus 2 के minus 15 equals to 0 बोल यह 5 दिया ही अंदर है अगर हम minus 5 के plus 3 के करेंगे घटाना आपको तो देखिए हमको चाहिए minus में तो minus लो रखेंगे बड़ा plus बड़ा छोटा अगर plus में चाहिए होता तो 5 के को लिखते है plus में इसको लिखते हो minus में अगर घटाना हो हम सभी जानते हैं कि हम विब्री चिन में घटाते हैं चिन उसका लिखते हैं जो बड़ा होता है तो factor is जन से set हो जाएगा तो आपका देखिए क्या हो गया तो दोनों आप देखते हैं कामन क्या आपका दोनों है के माइनस 5 इंटो के पलस 3 इक्वल टू 0 अब हम अगर इसको अलग-अलग तोड़ेंगे तो क्या होगा ज़र देखिए क्या है हम लिखेंगे आइडर के माइनस 5 इक्वल टू 0 जिससे के कामन कितना होगा तो 5 और फिर यहां क्या लिखेंगे तो के पलस 3 कोए टू 0 जिससे के कामन कितना होगा तो माइनस 3 देखिए प्रिस हम आप एक सम्झा देते हैं फूड़ाची ध्यान से देखिएगा कि यह आपको दिया गया दोई घात समी करने है इसको क्या करना है तो standard equation से compare करके ABC का मान निकाल देखिए X आसको एक साथ जो गुना रहा था वह एक हलाता है इससे एक कमान फोर्ड हो गया X के साथ जो गुना रहा था उसको B होते हैं तो B हो गया minus 2 into K plus 1 जिसमें कुछ नहीं हो स्वाचर बोलता है अजर को नहीं है तो K plus 4 है सवाल का करां से कि दुए घास समी करन का अमूल समान है इसका मतलब B वेचक कमान 0 होगा B वेचक यानि B square minus 4 C common 0 होगा B मतलब minus 2 into K plus 1 सब्सक्राइब माइनस तो माइनस दिए 4 है तो 4 लिखे एक जगए A दिए C की जगए C रहे अब क्या कि हम दो का होल सब्सक्राइब चार मिला यहां चार बुना चार इतना था दोनों सब्सक्राइब गरवेद यह खतम हो गया बच गया है ग्रे पलस ओन फोल सब्सक्राइब 2 चार जाब सब्सक्राइब चार मिला९各रों के इस वाइब को फ Suchड और यह आ माइनस 2 के माइनस 15 इकुल टू जिरो होता है अब हम आपको बताई से जब विधाथ का गुना कर देते हैं आप लोग आपस में तो देखिए एक गुना पंद रहे बराबर कितना पंद रहे और पास्तिया ही पंद रहे आच्छोंते में दूनी जाएगा देखिए इसको लिग के का मान 5 रखे हैं या फिर के का मान माइनस 3 रखे हैं तो यहीं आपको करना है तो शरी थोड़ा सा लग कढ़ी देते हैं आपको पुड़ा कर देते हैं इसको देखिए आइदर के माइनस 5 इक्वास्टू 0 और के इक्वास्टू 5 और दूसरा पाट क्या है तो के प्लस 3 इक्वास्टू 0 जिससे के का वैल्यू माइनस 3 यानि के का मान 2 होगे हैं इसको माइनस 3 और 5 यानि आप माइनस 3 और 5 दोनों वैल्यू रखे के का तो उसका मूल क्या जागा पसमें समाण हो जाई गानि जब यह ऐसाको सवाल नहीं इसमें आपसे कहुंत समान है तब वहां भीवे जब को अब rushing कosa जीघरो के रवार कर लिए और जैसे लाँअ को जीड़ों के बरहावर हो जाएगा वहां पर जिसकामान आपको पता नहीं है उस सभां दिखुर सभा जो आप एक सब्सक्राइब सब्सक्राड़ith सब्सक्राइब एंधे उनको आपको कि अगारा वुह सब्सक्राइब अगा निंधोट डिखें किरेंद Elsa 성ynn नमर बनाया है, कता k square x square minus 2 into 2k minus 1 into x plus 4 बड़ाबर 0 k mool समान है k mool समान है तो k का मान व्याद के व्याद आप से का रहा है किसका मूल समान है तब आप के का मान निकाल के बताईए की क्या होगा अब फिर देखिए थोड़ा से सवाल को फिर कुछ पता चाल जाएगा आपको देख दी जाएगा तो देखिए सवाल क्या है कि हम सब से पहले क्या करते हैं तो क्वाड़े टीकिट क्वेशन लिएगते है देखिए ध्याल से देखिएगा तो कि अभी जितना व्याद के एस्वार एकस्वार एकस्वार माइनस 2 इंटो के माइनस 1 इंटो एकस प्लस 4 इंटो जी अब यहां से कंपेर किजिए एकस्वार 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 एकस् काला होगा दिका मतलब क्या होगा अब स्ड़ tatap ya जिरो भी काइजने पिर बीजींगा फिर से जो समीकरन दिया हो रहेगा को समीकरन से कुर नढ़ाइक करके हम लोग एकाइब 겉ण झेफ्ट हमें उस कंडिसस्ता हमkay देखिए कंडिशन तो कि मूल क्या है समान है कि मूल यदी समान है तो मूल के समान होने का सर्थ है उसके विवेच्द यानि दी का मतलब B square minus 4 A C क्या होना चाहिए? 0 होना चाहिए तो हम इसी सर्थ को लेके देखे बर देखें ठीक है? आप बताएए B का मान कितना है? तो देखें, bracket का अंदर लिखें का minus 2 K minus 1 का whole square ठीक है? फिर minus 4 into A A कितना है? तो K square C कितना है? तो 4 equal to कितना? 0. फिर इसका whole square ठीक है? देखें क्या होगा? तो 4 K minus 1 whole square minus 4 into 4 K square is equal to 0. 4 दोनों में common है फिर से वापस हटा देजिए इसको और इसका formula अभी बाद में लगाए है और पिल हटा ये common से अब इसका formula क्या था? A minus B का whole square तो A minus B का whole square होता है A square minus 2AB plus B square यानि K square minus 2 into K into 1 plus 1 whole square minus 4K square equals to 0 अब यहां से फिर आप आगे जली है तो क्या होगा उसके जहन दीजिए और K square minus 2K plus 1 minus 4K square equals to 0 अब K square यहां K square यहां घटा दीजिए तो चार में से एक जाएगा तो कितना होज़ेगा? 3 ना देखे K square का sine plus इसका sine minus जैसे हम यहां से घटा हैंगे हमें मिलेगा minus 3K square minus 2K plus 1 is equal to 0 अब यहां से minus common निकल दीजिए तो 3K square plus 2K minus 1 equals to 0 minus उदर में दीजिए खतम हो जाएगे जिए अब आपके पास क्या मुचा? तो 3K square plus 2K minus 1 equals to 0 क्या करते हम? तो जो एगात और अचरबत को गुना करते हैं तो 3 और minus 1 3 और एक उनके 3 हो गया अब 3 में घटा हैंगे दू हो गया, बिचला मिल गया? तो चलिए, देखे 3K square plus 3K minus k minus 1 equals to 0 यानि इस साथ से हम क्या किये? तो factor निकल दीजिए देखिए हम यहां दीजिएगा 2K, 2K को देखे 3K में 1K घटा देगे, दू के मिल जाएगा यानि यहां तक में factor मिल गया हमको अब क्या करेंगा? तो इससे solve करके 3K का value निकल देखिए तो आईए निकालते हैं, देखिएगा चलिए उसको बढ़ाते हैंगे दोनों में, पाइलाटर में देखिए क्या common है हैं यहां 3, यहां भी 3 यहां K square, यहां K common ले लिजे तो आपका common कितना हो गया? तो 3K हो गया बचा क्या है हैंपे? तो K plus 1 minus 1 common लिजे तो K plus 1 equals to 0 और K plus 1 into 3K minus 1 is equal to 0 आइदर K plus 1 equals to 0 जिसके कारण K का value minus 1 फिर और 3K minus 1 equals to 0 और 3K is equal to 1 और K equals to 1 by 3 यानि मूल समान होने के लिए K का दो मान चाहिए हमको अगर हम minus 1 रग देंगे तब भी मूल समान होगा और यदि हम 1 by 3 रखेंगे तो भी मूल समान होगा इन दोनों इस्तितियों में ही इनके मूल आपस में क्या होंगे तो बड़ा बड़ा होगे आव आईए हम अगला सवाल चुनते हैं कौन सा देखिए तो चलिए अगला सवाल लेते हैं हम अब तो अगला प्रावलम हम आपको बता रहे हैं वह है नमबर 9 नमबर 9 का सवाल हम आपको बता रहे हैं तो देखियो क्या है जाल दीजेगा सवाल है कि यदि समी करन A-BX² पलस B-C इंटो X पलस C-A इक्वल टो 0 के मूल समान मूल क्या हो? समान तो सिद्ध कड़े की 2A इक्वल टो B पलस C क्या दीजेगा जिस सवाल को हम लिए हैं उसमें काड़ा है कि इसके मूल आपस में समान यानि मूल आपस में बड़ा बड़ा तब आपको एक रिलेशन दिखाना है भाई रिलेशन तो बाद में दिखेगा वो तो दिखेगा यह दिखेगा जब होगा तो दिखेगा लेकिन सबसे पहले में सवाल को बनाते कैसे है याद है न? तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले समी करन लिखी हाई यह लिख लेते हैं तो चलिए solution problem करते हैं समीकरन है क्या तो a minus b x square plus b minus c into x plus c minus a is equal to z यह मेरा समीकरन हो गया आप क्या करते हम इसको तो इसको हम compare करते थे किसके साथ तो standard equation के साथ यानि मानख शुत्र के साथ मानख शुत्र है क्या भई तो मानख शुत्र है a x square plus b x plus c equals to 0 तो ध्यान दीजिए यदि हम इसके साथ चलें तो मेरा यहां small है इसका देखें पार्स small है तो काम चलेगा यहां पर नहीं न तो हम क्या करें हैं इस standard equation का स्वरूप बदर देगा और कैसा लिखेंगा a x square plus b x plus c equals to 0 यानि जहां small letter था वहां पर हम capital रखेंगे और हम पढ़े थे डीवर आपर क्या पढ़े थे तो b x square minus 4ac तो यहां कर देगे क्या जीजिए तो b x square minus 4ac यानि हरे चीज़ को क्या करेंगे हम capital में रखेंगे कोई तक लीव चले बहुत अच्छी बात अब हम इसको बढ़ाते हैं देखें तो x square के साथ जो है उसको हम करते हैं यहां पर a कितना हुआ तो a minus b हुआ बी कितना हुआ आपका तो b minus c हुआ और c कितना हुआ आपका तो c minus a हुआ ठीक है आप कहा जा रहा है उपक इसके मूल समान है जैसे मूल समान हुआ जैसे मूल समान हुआ इसका मतलब हुआ कि capital d जो होगा जी रोके बढ़ाबर होगा और इससे formula होगा b square minus और a c equals to g यह लगेगा अब यहां पर सब के value को रखी है और क्या होगा वो देखी b square b क्या है तो b है b minus c का whole square b minus c का whole square यह भी हो गया फिर minus 4 a कितना है a है हमारा a minus b और c क्या है तो c minus a बराबर कितना 0 ठीक है हम b square minus 4 a c के जगर एक बी के जगर b का मांद रखे c की जगर c का मांद रखे एक जगर यह का मांद रखे उतना मिल गया है अब आई इसको solve की ते जला देखे क्या क्या मिलेगा खड़िये service को तो solve करने के बाद मिलेगा हमें solve करने के बाद क्या मिलेगा उस्पिर जहन देते हैं तो solve करने के बाद मिलेगा हमें को देखे क्या मिलेगा है तो यहां लगेगा formula a minus b का whole square क्या होगा देखे होगा a square minus 2ab plus b square यह होगा a minus b का whole square फिर यहां पर इसको नीचे कर लेते हम तो minus 4 multiply कीज़े देखे तो plus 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 a c होगा plus minus minus a square minus plus minus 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 plus बड़ावर कितना 0 आई इसको और solve करते हम लोग देखे का होटा है तो देखे हो b square minus 2bc plus c square यहां मंटिक लागीज़े plus minus minus 4ac minus minus plus 4a square minus minus plus 4bc minus plus minus 4ab ठीक है बड़ावर कितना 0 अब क्या करना हम इसको देखे इसको सजाईए कोड़ासा तो क्या है यहां पर 4a square plus b square plus c square ठीक है फिर वहां से minus 4ab plus 4 और यहां देखे यहां दीज़ेगा यह minus में और यह plus में घट जाएगा हो जाएगा minus plus 2bc और minus 4ac is equal to 0 यहां दीज़ेगा आपको फिर से बताते हैं क्या क्या हुआ है उड़ाचे ध्यान से सुन लिज़ेगा क्याता आपको के दिया गया समीकरन है a minus bx square plus b minus c into x plus c minus a into a c minus a equal to 0 क्याता इसके मूच समाँ तो हम क्या किये क्यों दूइगा आपका quadratic equation था स्मोल ले तर उसकों capital 1 लिए तो इससे क्या हो गया capital A ed एक मैनस वी हो गया capital B ब्रावर होगया B minus C capital C ब्रावर होगया C minus a क्योंकि मूल समान है इसलिए discriminant 0 या बिवेचर 0 होगा बिवेचर क्या होता है 4 a c होता है capital later शॉत्या सब capital later रिगे ब्रावर क्यतना हो गया जी अब देखें B का मान क्या है, तो B है B minus C, तो यह B minus C whole square minus 4 into A minus B into C minus equals to 0, यहां तो दिये formula लगा दिये B minus C का whole square क्या होता है, तो B square minus 2 B C plus C square, यहां minus 4 देखे, A, A, A बुना C, A C, plus minus minus A बुना A, A square, minus plus minus B बुना C, B C, My minus minus plus A, B, आप देखे, B square minus 2 B C plus C square, आप देखे, plus minus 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 plus minus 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 Adjust हो गया? अब यहां के बाद क्या करने है हमको? तो आप इसको फ्यक्तर बनाना यानि हमको होल square देखना है किसका है, ठीक है? तो पहले दरख मिटां देते हैं कि अब यहां से इसको हल करते हैं पहले इसको पर ले लेखें और यह फोरे आसक्वार्ड पालास बी आसक्वार्ड पालास सी आसक्वार्ड माइनस पर ले बी पालास बी सी माइनस पर ले सी इसको रने दिजा यह वो कहें और चाचा करते हैं तो अब चीज आपको याद होगा सबी को वह क्या है तो ए पालास बी पालास सी का ओल असक्वार्ड क्या होता है होता है एका होल सब्पार पालास बी का होल सब्पार पालास सी का ओल सब्पार फालास डू ए पी फार्मूला के विदार इस फार्मूला पर कंप्लीट करते हैं तो इसी फार्मूला पर हम इसको से चाहिए तो बता यह पोड़ एशुर्पार किसका हो अगर यह जानना आपको इसका बर्गमूल लिखा लिजी किसका पर नोता है है तो हिससाग आधार को हम कैसे अखेंगे तो इसको लिए सकते हैं फिर बी को क्या लिएक के पिर इसको क्या लिखेंगे तो सीघाओ अलस को है हैं यहां तक ठीषा खुए है आप जड़ा देखे यहां प्रॉस है तो यहां साइन बनादें हिस्का इसके हिसाप से मेरा तो बाइन उसमाने जाने और प्रवांद से लिए को अब इस फॉर्मूला को देखिए पिस क्या वानिखा हुआ होगा तू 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 दीजिए यहां पड़ें किया नहीं और बी तो यहां पर सही हो से बी फिर फॉर्मूला क्या है तू भी इस की सायने बना आपको देखिए डिची तो पुलास लिक्टांगे टू बीटका उपर सी है फिर माइना से तो माइनस हो मॉंख चाल ऑगा कटा तो टू छी किया और एक जगा क्या आपका तो टू एसका उद कि यह मेरा सब कुछ इससे बढ़ा है देखे तो luca s4 फोर एक्षभर ego a इसका सब्सक्राइद का सब्सक्राइम का माइनक सब्सक्राइब को कि आज आपार Lawrence, लेकिन क्या दगया सेन सब्सक्राना कुंइस का सब्सक्रा नहीं कि उब मुण्हां फिर्च देगर लोग केर थर regards वहांगेir या किसको माइनस करेंगे इस बात की जारकाडिकों देता है हमको तो प्लस बात देता है अब कहीं क्या बात हुई तो देखे जाने से अगर हम माइनस गुना माइनस करेंगे तो भी प्लस होगा और प्लस गुना प्लस करेंगे तो भी प्लस होगा इसको अगर द्यान से देखें, इस बात को समझें, कि हम इसके पलस पर द्यान के हैं, एक B है, दुसरा C है, और पलस दो इसे थी से हमको मिलता है, माइनस गुना माइनस से भी पलस मिलता है, और पलस गुना पलस से भी पलस मिलता है, इस दोनों समको पलस मिलता है, अगर इसके हम पलस भी कुना प्लस भी करें तो भी तीमिलेगा यानि हमारी पाँजी क्या हमम debco माइनस में रखेंगे या पलस में अब कुछ भी कर सकते हैं तो अब आब चाहिए रुγαने लेकिन इक ineff इस टीन में दो की साहीनम बता हम चाहंंपो, तो ए nella bueno , आगर आप B C को रاخए का Minus तब A को रखना होगा Plus और अगर B C को रखना होगा Plus तो A को रखना होगा Minus, appositives , उल्टाउं careful ये Plus वो Minus, ये Plus वो Minus और ये Minus तो वो Plus, क्या करें दोनृ लिखे को बताेँ आप जिससे मनों उससे बनाएए को लिखात आपको नहीं होगा अगर आपकी मर्जियों आप लिखे 2a माइनस b माइनस c whole square equals to 0 तो भी यहां से होगा 2a minus b minus c equals to 0 और 2a equal to b plus c को लिखेंगे तो बिल्कुर मत लिखें आप जो खाता हो लिखें तूए को लिखें माइनस b plus c को लिखें प्लस whole square equals to 0 यहां से बढ़िया आगे माइनस टूए प्लस b प्लस c equals to 0 और यहां से 2a equal to b plus c यानि किसी तरह से लाई रिजर्ट होई आजा यानि यहां पर सब किसी को लेके बढ़िये आका सही है कोई इसमें दिक्कत नहीं हो नहीं हो लिए तो इस तरह से हम इस प्रॉब्लम को प्रूब किए एक सवाल आये हम और देखते हैं देखें आग्ला सवाल क्या उसके लिखें अग्ला सवाल कर लोग आप फोकस करते हैं क्या करना है वो देखें अगर हम एक प्रॉब्लम आपको और बता जाएं पर सवाल कौन सा चुन रहे हैं इसको देख लीजें सवाल हम ले रहे हैं देखें क्या करता है कि यदी माइनस फाइब द्वीधाद समीकरन ट्वीधाद समीकरन ट्वीधाद समीकरन ट्वीधाद समीकरन ट्वीधाद समीकरन के मूल समान है तब के का मान याद ट्वीधाद देखें इस सवाल में दो सवाल को मिक्स करते हैं अब लोग 4.2 जब सवाब कर रहे थे तो वहां एक से ले करके न तेरह तक ऐसा सवाब था इसमें का रहा था मूल है यह वह वैल्यों याद कर रहे आप इसी क्यादा पर इसको सवाब करेंगे तो पहले इस प्रवलम का एक हिस्सा सवाब करते हूं कि चुकि यहां कार रहा है कि माइनस 5 इतना का मूल है मूल होगा कब जब एक्वेशन को सटिस्फाइगा तब तो यहां दिजिएगा कि यदि माइनस 5 इस द्विधास समी करन का मूल है इसका मतलब है जब इसका मान हम इसमें रखेंगे तो LHS, RHSS आपस में बड़ावर हो जाएगा ठीक है आई रखतें देखिए चलिए सौलिशन प्रादर्म मुं करते हैं ज्यान दिजिएगा 2Xस् è square plus 2P дел happiness calculator इसका मूल कोहँ है तो मैंस 5 – 2 –5홀 स्क्वाइगा पालस 2P into minus 5 – 50 equal to 0 जहां जहां आइस था वहां वहां के रख दिया हम तो माइनस 5 रही दिया ज़र से माइनस 5 लखते हैं आप देखे स्वाव कीज़ें तो माइनस 5 का होलो स्वार 25 अब 25 दुनी 50 माइनस प्लस माइनस 5 दुनी 10P और माइनस 15 इस इकवाई तो 0 अब 50 और 15 इस इकवाई गटाईए तो कितना होगा 35 ना 35 माइनस 10P इस इकवाई तो 0 यहाँ से फिर आगे बढ़ाईए तो 10P इस इकवाई तो 35 और P इस इकवाई तो 35 पाई 6 P का माइनस कितना मिला आपको तो P का माइनस 35 वटे 10 अगर आपका काटने का मन हो तो काट देजिए 7 पचे 35 5 सते 35 और 5 दोनी 10 7 पटे 2 किस का माण मिला आपको P का माण फिर सम बताते हैं अगर ध्यान दिजेगा दिया द्विगाद समीकर है 2X स्कॉर पलस 2P X माइनस 15 इकवाई तो 0 यहाँ पर X का माण माइनस 5 रख रहे हैं क्योंकि मूल है तो रख दिये जिससे समीकर सटिस्फा हो गया देखिए 5 का स्कॉर 25 पचीस दोनी 50 पलस माइनस माइनस 5 दोनी 10P यहाँ माइनस 15 अबरागन 0 35 माइनस 50 अगर 15 गटाईएगा तो 35 होगा तो यहाँ से इतना मिल गया अब हमसे कहा जा रहा है अब हमसे कहता है यह जो देख रहे ना क्याँ पर जाज़े उसका मूद समाने आए इसको बहुत देखे हम तो देखे आए ना फिर से ध्यान दीजेगा P X स्कॉर्ड पलस X पलस K पर इतन 0 P का माँ कितना लाए हम तो 7 बढ़ते 2 X स्कॉर्ड पलस X पलस K पर आबर 0 LC मूद ले लिजे तो 2 हो गया 7 इंटू X स्कॉर्ड पलस X पलस 2 K पर आबर 0 हो गया रहा दीजेगा दिया गैस समी करन है मेरा P इंटू X स्कॉर्ड पलस X पलस K पर तो 0 यहाँ P के जगे रख दिये 7 बार 2 X स्कॉर्ड प्लस X पलस K पर तो 0 LC मूद ले इसके नीचे नहीं कुछ नहीं होता है तो 2 एक का LC कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा तो यहाँ पर 2 से मुड़ी प्ला हो गया अब ध्यान दीजेए जो 2 देख रहे हैं नीचे भाग लगा उदा जाएगा गुणा हो जाएगा 0 में गुणा कुछ भी क्या हो तो 0 हो जाएगा अब हम इसी को बढ़ाते आगे देखिए आपने यहाँ से बढ़ाई आगे तो 7 इंटो X स्कॉर्ड पलस X पलस 2K इक्वास तो 0 और 7 X स्कॉर्ड पलस 7 X पलस 2K वरावर 0 अब यहां से काता इसका मूल समान है तो पहले बोलिए एक आमान कितना? 7 B कामान 7 C कामान 2K प्रश्न काता है मूल समान है मूल समान है मूल समान का जब विवेचा 0 बढ़ावर तब विवेचा का फॉर्मुला तो B S 5 माइनस 4 C बढ़ावर 0 तब बी कितना मेरा तो बी एस सेवन का स्कोय माइनस पोड़ इंटो सेवन इंटो टू के इस इक्वाल टू जीरम और आगे बराते हैं देखें अब ज़रा ध्यान दीजेगा जब हम साड़े वैल्यू को रखें तो क्या देखते हैं यहां कि सेवन यहां टू टैम में यहां सेवन साथ कॉमन ले दों से निकाल दीजित तो साथ निकल गया कॉमन बचा कितना सेवन माइनस साथ हटा जुझे चार दो नहीं आठ आठ के बड़ावर जीरू साथ इधरा की खतम हो जाएगा बचेगा कितना आपका सेवन माइनस एट के इकोई टू जीरू जिसके कारण सेवन बड़ावर एट के जिससे के का अमान हो गया सेवन वाए एट यही हुआ आपका यहाँ पर के का वैरियरू हम इसमें देखें कि के का अमान मेरा सेवन वाए एक उता है इसी से आपको प्रोब्लम को सॉल्ट करना है ठीक है तो यह सवाल था दस पर अब हम इसको और आगे ब अगला सवाल है वह है 11 नमर ठीक है और 11 में हम क्या करते हैं कि आपको बता देते हैं 11 का चुनके 11 का 2 सवाल बता देते हैं तो द्यान दीजिए हम पहला बता रहे हैं आपको वह है के एक्स अस्वार माइनस तू रूट फाई एक्स प्लस फोर बराबर जी दो के मूल बास्तविक के मूल बास्तविक है तो के का मान ग्याद करना है कि आपको आपको कि मूल बास्तविक है यहां पर क्या करेंगे हम किसमें दोनों को मिक्स करें किसको समान को रह समान को तब यहां पर चुकि मूल बास्तविक है तो मूल हमें क्या मिलेगा मूल हमें मिल जाएगा यहां पर इसके इसके इसाबसे दी जो होगा वह होगा ग्रेंट कुझ तो अपर सवाल लिखेंगे आपसे पहला काम करना कि आपको तस सवाल लिखे थाए यह सवसे पहले सवाल लेकर देख़ें तो के रक्स क्वायर माइनस तू रूट फाइब एकस प्लस पोड इकवस्तुजीड यहां पहला अब क्या कि इसको स्टेंडर ही क्वेसं से कंपेर करेंगे एक वाल्यू कितना के बीका वैल्यू माइनस टूरूट फाइब और सी का वैल्यू ठीक है यहां तको को दिकत नहीं आगऑ हमसे कहा रहा है कि मूल वास्तविक मूल अगर वास्तविक होगा इसमें समान और वास्तविक दोनों का डि Ce n मील नक ह ale है इकविर को सब less चुकी मूल बास्तिविक है, बास्तिविक है, ठीक है, इसलिए D greater than equal to 0, और B square minus O rac greater than equal to 0, ठीक है, आप बढ़िये यहां से आगे, आप क्या होगा दीखिए, तो B, B क्या है मेरा, देखिए, We have minus 2 root 5 whole square minus 4 into k into 4 is greater than equal to 0 देखिए B का मार minus 2 root 5 जाथ minus 2 root 5 का whole square कर दिए यहाँ minus 4 जातो minus 4 दिए k के जगा एक जगा k था तो k रखे और भी लिए पर दिए अब इसको सौब करते देखिए क्या होगा 4 into 5 minus 4 into 4 into k is equal to 0 इसको और आगे बढ़ाईए तो यहाँ सोगा आपका चार कॉमा ढटा दिए तो 5 minus 4 k greater than equal to 0 फिर आगे बढ़ाईए यहाँ से 5 minus 4 k greater than equal to 0 और घ्यान दिजेगा 5 greater than equal to कितना 4 k अगर हम 4 k लिखेंगे देखिए 4 k तरब छोटा हुआ है इसको सही उलट की लिखेंगा देखिए 4 k क्या होगा अब लेजदेन हो जाएगा 5 इससे k का जो value होगा वह हो जाएगा लेजदेन 5 यानि k का मान आप 5 रखो या 5 से छोटा रखो क्यांसे देखिएगा मूल बास्तिक होने के लिए के का मान या तो आप 5 रखिए या 5 से छोटा रखिए तब दोनों इस्तिति में या आप करूल क्या होगा तो भास्तिक होगा इसका ये सवाल हम आपको और बता देखिए सवाल क्या है आई हम आपको पहले सवाल दिखाते हैं चलिए इसका सवाल है X स्कॉार पलस K इन्टू 4X पलस K माइनस 1 पलस 2 इकुल टू 0 के मूल वास्तिक हैं तो आप से कड़ा क्या का मान या तक है आपको क्या कहना है सबसे पहले तो समीन तरह लिखना है लिख लिजिए देखें X स्कॉार पलस K 4X पलस K माइनस 1 plus 2 equal to 0 सुम किज़ेशको x square plus 4k into x plus k square minus k plus 2 equal to 0 फिर सेट किज़ेशको x square plus 4k into x plus k square minus k plus 2 equal to 0 खंपेर किज़ेशको क्या होगा यहां पर a का value 1 b का value 4k c का value k square minus k plus 2 क्या काड़ा को इसमें भी काड़ा है कि मूल क्या आपका सम बास्तविक है मूल बास्तविक का होगा जब d greater than equal to 0 लगाए देखें चुकि मूल बास्तविक है इसलिए d greater than equal to 0 यानि d का जो मान होगा वह आपका 0 के बराबर और 0 से बढ़ा होगा आई ये value put करते हैं हम लोग देखें क्या होता है जान दीजेगा तो formula होता है b square formula होता है b square minus 4a is equal to greater than equal to 0 होगा b कितना वाए तो b आपका है 4k whole square ठीक है b minus 4 into a यानि वाद c के जगा आपका क्या है तो k square minus k plus 2 है है बढ़ाबर क्या होगा तो 0 होगा आई इसको solve करते हैं और 4 देखें यान तो 4 4 हटा देते दोनों से greater than equal to 0 रहेगा 4 हटा देखें देख चाल बज़ जाएगा 4k square minus k square minus k plus 2 greater than equal to 0 और सौंकी जेस्टो देखें क्या होगा 4k square minus k square plus k minus 2 greater than equal to 0 और बड़ाई ये square है तो 3k square plus k minus 2 greater than equal to 0 देखें तिन दुनी 6 लाना हम इतना नहीं क्या देखेंगे 3k square plus 3k minus 2k minus 2 equal to 0 फिर common 3k ले रिये तो गया k plus 1 यहाँ minus 2 ले कामन तो 3 plus 1 equal to 0 अब इससे हम क्या करेंगे तो k का value का देमर साब ज़ेगा अब इससे हम देखेंगे किसका तो k का देखें देखें k का मान पता चाल जाएगा बारी बारी सेखेंगे और k plus 1 into 3k minus 2 greater than equal to 0 हो गया? अब इसको दो पाठा लगला तोड़ लिजी देखें आएगार k plus 1 equal to 0 जिससे k का value sorry greater than तो greater than minus 1 साइने बदना आपको जो है बढ़र निदेगा 3k minus 2 greater than equal to 0 जिससे 3k greater than 2 जिससे k greater than equal to 2y इसमें दोनों में हमको किसका मन मिलता है के का मन मिलता है ठीक है? अब आप लोग सभी वेक्ती घर में इस पूरे प्रॉब्लम्स को देखिएगा जो कुछ नहीं बचेगा बनेगा आपसे इसको हम कल देख लेंगे लेकिन आप सभी लोग इसको try कीजे देखे प्रॉब्लम्स बेहाद आसान है घर में जितना अच्छा मिहनद कीजेगा उद नाच्छा आप पायदा तो आज के कलास में इतना ही फिर हम कलाप से मिलते हैं